चलिए आज हम बनाते हैं chole bhature, not Punjabi style, my style. तो ये है सफ़ेद छोले, इसको मैंने भिगो के रखा था पाँच छः घंटे और इसको कुकर में दो सीटियाँ दी। उसमें मैंने डाला हल्दी, बेकिंग सोडा, लौंग, ब्लैक पेपर, नमक और थोड़ा सा पानी। दो सीटी में काफ़ी अच्छे से गल गए। और अब हम देखेंगे भटूरे का आटा, ठीक है। तो ये आटा मैंने गूंद के रखा है, इसमें मैंने डाला था मोटा रवा, दही, नमक, बेकिंग सोडा और लास्ट में ऑयल। इसको ना हमें जितनी हमें जान हो ना उतनी जान देकर हमें इसको गूंदना है ताकि आटा बहुत अच्छे से गूंद जाए। ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि भटूरे हमें अच्छे से फुलाने हैं। हो सके तो दही का इस्तेमाल करना है, तो मैंने इसमें दही का इस्तेमाल काफ़ी अच्छे से किया है और ये मेरा आटा अच्छे से सॉफ्ट हो गया। करते हैं छोले मसाले की तैयारी। मैंने मिक्सर में लिया था तीन बड़े प्याज, एक टमाटर, अदरक लहसुन, ज़रा सी हींग और नमक। उसको पेस्ट बनाया, तेल गरम किया और उसमें मैंने इस मसाले को भूनने के लिए रखा। इन मसालों को ऐसा भूनना है ना ताकि तेल छूट जाए, ठीक है। जब आपको दिखे कि तेल छूट रहा है तो फिर आप इसमें छोले डाल देना। अभी देख लेना कि इस तरह से साइड में इसको तेल छूट गया है, ठीक है। आप भी ऐसे ही करना ताकि मसाला कच्चा ना रहे, वरना टेस्ट नहीं आएगा। तो इस स्टेज पे मैंने डाल दिए सारे छोले और ये काफ़ी गाढ़ा गाढ़ा हो गया था, तो इसमें मैंने थोड़ा सा और मिक्सर में मसाला लगवा पानी डाल दिया, तो ये काफ़ी अच्छे से हाँ इसको हम पकने देंगे एक उबाल आने तक, बस एक उबाल आने तक, ठीक है। आ, मसाला भुनने के बाद मैंने इसमें डाला था पैकेट का छोले मसाला, उसके बिना टेस्ट नहीं आता है, you know, ऐसा मेरा मानना है। तो आप पैकेट का मसाला ज़रूर डालना अगर आप इस तरह से बना रहे हो तो प्लीज़। और फिर इसको एक उबाल आने तक हमें छोड़ देना है। हो गया हमारा छोले मसाला। और फिर ऊपर से कोरिएंडर डाल के हमें करना है सर्व। अभी हम बनाते हैं भटूरे, क्योंकि भटूरे का आटा काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। सो मैंने फटाफट इसमें सात आठ भटूरे बना लिए। आ, एकदम गरम तेल करना है, उसमें हमें भटूरे तलने हैं ताकि बहुत अच्छे से फूल जाए वो। और मेरे भटूरे भी तैयार हो चुके हैं। अभी हम इसको करेंगे सब। ये देखिए मेरे मसाले का look, oh my god it's so yummy. देखने से ही मुझे ये बहुत यमी लग रहा था। सो मैंने इसको तुरंत टेस्ट किया और ये मैंने थोड़ा सा मसाला अपने लिए निकाला और भटूरे के साथ खाना स्टार्ट कर दिया। देखते हैं मैंने मेहनत का क्या फल निकला है। ये मैंने लिया भटूरा, उसमें मैंने ऐड किया छोला मसाला और कैसे बोल सकते हैं इसमें हमें ज़रा सा प्याज डालना है, उसके बिना ये टेस्ट नहीं देगा। और ये तो बहुत यमी बन, मतलब एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा यमी। सारी मेहनत काम आ गई, सारी मेहनत का फल मिल गया। और मैं तब तक नहीं रुकी जब तक कि ये ख़त्म नहीं हो जाता, मेरा पेट नहीं बढ़ जाता। सो I am fully satisfied. मैंने बनाया, आप भी बनाया। मिलते हैं नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में। Bye bye.